हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class tenth science chapter three metals and non metal from the NCERT book. Previous video में हमने मेटल्स एंड non metals के जो थे वो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ देखी थी और जो एक्सेप्शन था हमने वो भी डिस्कस किया था कि इनमें इन प्रॉपर्टीज़ में एक्सेप्शन क्या-क्या है। आपने अगर हमारे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके ये वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है अब हमारी केमिकल प्रॉपर्टीज़। हमने लास्ट वीडियो में ही डिस्कस किया था कि जब हम इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे तब हम और अच्छे से इनके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझ पाएंगे कि मेटल्स और non metals के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। तो आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो है केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल। अब यहाँ पर, अ, जो 3.2 से लेके 3.21 से लेके 3.2.4 तक जो है ये पूरी केमिकल प्रॉपर्टीज़ डिस्कस की गई है। इसके लिए हमको जो मेटल के सैंपल कलेक्ट करने हैं वो है aluminium, copper, iron, lead, magnesium, zinc and sodium. इतनी मेटल्स जो हैं, अ, अ, सिक्स मेटल जो हैं उनके सैंपल हमको कलेक्ट करने हैं। अब क्या होता है जब मेटल को एयर में बर्न किया जाता है? What happen when metals are burned in air. हमेशा याद रखिएगा जब भी मेटल को एयर में बर्न किया जाता है then it react with the oxygen. Metal किससे रिएक्ट करती है? ऑक्सीजन से। जब भी मेटल को एयर में बर्न कर रहे हैं, it burn कर रहे हैं, it mean it react with the oxygen. आपने एक्टिविटी 3.8 में यदि याद हो आपको तो मैग्नीशियम को एयर में हमने बर्न, अ, ब-, जब बर्न किया था तो वो वाइट फ्लेम के साथ जो है वो बर्न हुई थी, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ, अ, और एक्टिविटी बताई गई है कि इसमें क्या करना है, आपको कोई भी सैंपल जो है वो पेयर ऑफ टोंग से, अ, होल्ड करना है और उसके बाद जो है वो अलग-अलग मेटल के सैंपल को बर्न करके देखना है और जो प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है उसे कलेक्ट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है, मेटल सरफेस को कूल डाउन करना है। कौन सी मेटल इजीली बर्न हुई, कौन सी मेटल में आपको फ्लेम ऑब्जर्व हुई, कौन सी मेटल सरफेस में किस तरह के चेंजेस हुए, और इन रिएक्टिविटी सीरीज़ में मतलब कि आसानी से जो बर्न हो गई, जो नहीं हुई, जो भी है आपको एक सीरीज़ में अरेंज करना है। और क्या इनके जो प्रोडक्ट फॉर्म हुए थे, जैसे हमने मैग्नीशियम का देखा था कि मैग्नीशियम को बर्न करने के बाद हमने उससे जो ऐश मिली थी उसको क्या किया था, वाटर में सॉल्युबल कर लिया था, तो वो वाटर में डिज़ोल्व था। तो इस तरह से प्रोडक्ट जो फॉर्म हो रहा है वो वाटर में डिज़ोल्व है या नहीं, ठीक है।
जो मेटल बर्न हुई अब हम उनके देखेंगे तो ऑलमोस्ट जितनी भी मेटल हैं वो ऑक्सीजन के साथ जब रिएक्ट कर रही है, मतलब बर्न कर रहे हैं, it mean it react with oxygen, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। तो ये क्या करती हैं, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके मेटल के ऑक्साइड का फॉर्मेशन करती हैं। मतलब हमारी रिएक्शन क्या होगी, मेटल प्लस ऑक्सीजन, मेटल के ऑक्सीजन, है ना। हमने क्या किया है, मेटल प्लस ऑक्सीजन, कोई भी मेटल है उसका ऑक्सीजन, तो ये मिलके बना लेगा मेटल ऑक्साइड। जैसे कि मान लीजिए कि कॉपर का जो ऑक्साइड है या कॉपर जो है हमने हीट किया है एयर में, तो ये क्या होगा, it combine with oxygen, combine होगा ऑक्सीजन के साथ और ये कॉपर सेकेंड ऑक्साइड का फॉर्मेशन करेगा। और ये ध्यान रखिएगा कि जो कॉपर सेकेंड ऑक्साइड होता है it is a black oxide, है ना। पूछा जा सकता है कौन सा ऑक्साइड ब्लैक ऑक्साइड होता है, तो कॉपर सेकेंड ऑक्साइड जो है it is a black oxide, black oxide होता है। तो copper plus oxygen it form copper second oxide. इसी तरह से एल्यूमिनियम भी जो है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन करेगा। Aluminium react with oxygen then it form aluminium oxide, ठीक है। फिर अब यहाँ पे यदि हम देखें तो आप चैप्टर टू में कि कॉपर ऑक्साइड जो है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट कर रहे थे, ठीक है ना। और हमने ये देखा था कि जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं they are basic in nature, but कुछ मेटल के ऑक्साइड जैसे हम मान लें एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड, ठीक है, ये जो होते हैं ये दोनों तरह से नेचर शो करते हैं। It mean they are acidic as well as basic nature, है ना। मतलब ये जो है एसिडिक नेचर भी शो करते हैं और बेसिक नेचर भी शो करते हैं। तो इस तरह के ऑक्साइड को हम बोलते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड। क्या बोला जाता है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। एम्फोटेरिक ऑक्साइड कौन से ऑक्साइड होंगे, वो ऑक्साइड होंगे जो एसिडिक और बेसिक दोनों नेचर शो करते हैं। अब ये दोनों नेचर कैसे शो करेंगे, तो जब ये किसी एसिड के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, जैसे एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड के हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्ट करवाई, रिएक्शन करवाई, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या है, एक बेस है। तो जब हमने एल्यूमिनियम ऑक्साइड की हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्शन करवाई, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक एसिड है सॉरी, तो ये जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है it behaves like a base, है ना। ये कैसा बिहेव करने लगेगा, बेस जैसा, और उस वक्त ये रिएक्ट करके सॉल्ट एंड वाटर का फॉर्मेशन करेगा। A L C L three salt and H two O water का फॉर्मेशन किया। बट जब हम इस एल्यूमिनियम ऑक्साइड की किसी बेस के साथ रिएक्शन करवाते हैं, for example N A O H, it is a strong base. अब जब हमने एल्यूमिनियम ऑक्साइड की बेस के साथ रिएक्शन करवाई, तब ये जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है it behaves like a acid. ये किसके जैसा बिहेव करेगा, एसिड के जैसा। मतलब है जो कंपाउंड वो सेम, बट एसिड और बेस के बदलने पर इसका बिहेवियर बदल जा रहा है। जब एसिड के साथ रिएक्शन कर रहा है तो बेस जैसा बिहेव कर रहा है, और जब बेस के साथ रिएक्शन कर रहा है तो एसिड जैसा बिहेव कर रहा है। और उस वक्त ये सोडियम एल्यूमिनेट का फॉर्मेशन करता है, साथ ही साथ वाटर फॉर्मेशन करता है। तो ये जो कहलाते हैं इस तरह के ऑक्साइड जो कि एसिड और बेस दोनों जैसा बिहेव करते हैं, इस तरह के जो ऑक्साइड होते हैं, है ना, जिनमें एसिड भी बिहेव होता है और बेस जैसा भी बिहेव करता है, तो ये जो ऑक्साइड हैं ये क्या कहलाते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहलाते हैं। आज मैं आपको यहीं तक बता रही हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है एल्केलाइज को कंटिन्यू करेंगे। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, इसमें डाउट होने पर, कोई भी प्रॉब्लम होने पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Keep study, keep watching. Thank you so much.